यहाँ का आपने जब अपने सकूल में अध्धन किया होगा तो क्लास में आपने आपने क्लास के जो आपके साथ ही एस्तुजेंट है, उनका behavior pattern देखा होगा, उनका जो आचरण है, आचरण या वहवार है उनका देखा होगा, नोट किया होगा, कि उसकी जितने भी छात्रे हैं, उन सब का आचरण लगवग लगवग अलग लग होता है, जिनके आचरण लगवग मि पढ़ाते थे, क्लास लेते थे और क्लास में सारे बिक्कू और श्टुडेन्ट आते थे तो उन सबका वहवीर पैटन और उनसबका आश्ण या वहवार अब अलग अलग होता था क्योंकि उन्हें पकने में देल लगतो थी कुछ ऐसे होते थे जिनको अक्षर याद नहीं होते थे मगर वो उसका भाव पूरा समझ देते थे कुछ ऐसे होते थे कि जैसे भगनवार बुद्ध ने कहा जैसे वो बैठे वैसे ही वो करते थे और वैसे ही वो उनको ब्रुकल कॉपी करते थे कुछ ऐसे होते थे जिनको ज़्यादा बात समझ में नहीं आती थी एक दो काम की बात समझ में आती थी और वो उसी पे चलते थे कुछ ऐसे होते थे जिनको बार-बार-बार भी बात समय में नहीं आती थी एक आग बात मुस्किल से पले पड़ी तो वो उसी में लग जाते थे ऐसा पूरी दुनिया के सारे classroom में सारे जितने भी class होती है उसमें behavior pattern किसी भी age का student का होता है चाहे किसी भी age का student हो या किसी भी तरह की class हो ये एक universal behavior pattern होता है वहाँ भी था क्योंकि भगनवान बुद्ध कोई अनौकी तो थे नहीं वो तो खुद कहते थे कि मैं तो एक मनुस्य हूँ तो हुआ ये कि जो student ऐसे थे जो भिक्कू ऐसे थे कि जिनको भगनवान बुद्ध की बातें एक यवार में याद हो जाती थी तो वो सेखी बहुत बगारते थे और वो अपनी विट्धा और अपने शब्दों का वान और अपने शब्दों के जाल में जो और भिक्कू थे उनके सामने ऐसे फैंकते थे कि उनको लगता था कि ये मेरे सामने कुछ नहीं है और जो विचारे भिक्कू थे वो चुक रहते थे, वो कुछ निक कहते थे, तो सेखी बगारना और आचरण में यानि प्रेक्टिस में जो बात बताई है उसे वो करते नहीं थे, तो ऐसे बहुत सारे जो कहानी थी, ये कई वार जब भगनवान बुद्ध पढ़ाते थे, उस समय भी ये बात आती थी, जैसे क्लास के अंदर इस्टुडेंट खड़ा हो जाता है, जो बहुत जादा अक्षरों के साथ जानता है, या कॉपी पेष्ट करना चाथ जानता है, तो वो खड़ा होके बोलता है, क्लास में बताता है, पूरा-पूरा घट्टा मार देता है, जैसका ऐसका है, और कोई समझदा student होता है वो उसका सिर्फ सार बताता है और वो चुप हो जाता है और कई ऐसे भी होते हैं जो जानते हैं मगर वो सेखी नहीं बगारते हैं वो चुप रहते हैं कई ऐसे भी होते हैं जो कम जानते हैं वो शांत रहते हैं और कुछ वे आप कुछ ने जानते हैं, हम सारा जानते हैं उस समय भग्नवान गुत्चों कि वो तो पारगामी थे और सब की मनोदसा जानते थे उस मनोदसा को जानते हुए उन्होंने यहां दो गाथाएं बताई तो भग्वान ने यह दो गाता है कहीं कि बहुत ज़्यादा दिखावा करने वाला या बहुत ज़्यादा पूरे पूरे जो मैं बताता हूँ उसको रट्टा मानने वाला या उसको समझने वाला या उसको याद करने वाला कोई भिक्कू हो, कोई व्यक्ति हो और वो उसकी practice ना करे, उसके आचले पे ना उतरे, महनत ना करे, तो वो ऐसा ही होता है, जैसे कि कोई आदमी किसी की गायों को अगर चराने ले जाता है, और साम को लाके गिंती करके उसको दे दिता है, तो उसके पास सिर्फ गिंती देती है, गाय नहीं देती, ना गाय का और कोई व्यक्ति अगर एक भी बात को समझ ले और वो उसके practice करे, और वो उस फल को प्राप्त कर ले, जिस फल के लिए महत करता है, यानि वो समन फल प्राप्त कर ले, साधू बन जाए, तो वो ठीक ऐसे ही है, जैसे कि कोई गाय का जो गाला होता है, वो अपनी गाय का बहुंपी चे सहितंग भास मानो नै तैकरो होती नरो पमत्तो गोपोव गावो गलेंग परेसंग नै भागवा समयस होती इसमें जो पहली लाइन है, बहुंपी चे सहितंग भास मानो इसका मतलब है बहुंपी चे सहितंग चे माने यदी होता है बहुंपी माने अगर कोई बहुत भी और सहितंग माने जो सहिता होती है जैसे आचार सहिता बोलते है यानि कि वो पूरा पूरा जो बताया गया है उसको सहितंग बोलते है सहीता बोलते हैं जैसे आचार सहीता लगती है ला code of conduct भास मानो मानलब है भाशन देता है बोलता है यानि कि कोई अगर सहीता पढ़ लेता है या उसको जान लेता है क्योंकि जो वो बोलते हैं उसको समझ लेता है और बहुत ज्यादा बोलता है उसके बारे में ने तैक करो होती नरो पमत्तो ने तैक करो यानि नहीं तै माने उसे करो माने करता है यानि कि उसको करता नहीं है होती नरो पमत्तो जो नर है जो मनुस्य है वो पमत्त में पड़ा रह जैता है और वो पैक्टिस नहीं करता है गोपोव, गावो, गडेंग, परेसंग ये ठीक ऐसे है, जैसे गोपोव जो होता है गोपोव माने जो गायों को चराता है गावो माने गाय, गडेंग माने गिनता है परेसंग माने दूसरे की जैसे दूसरे की कोई गाय चलने वाला गाय को गिनता है ने भागवा सामयस होती भागवा का मतलब है उसको भाग नहीं मिलता ने माने नहीं भागवा माने भाग नहीं मिलता उसको कोई हिस्सा नहीं मिलता सामयस होती का मतलब है जो समन का भाव है यो साधू का जो उसे उपादी मिलने वाली है यो मेहनत का फल मिलने वाला है वो उसको नहीं मिलता ये गाथा नंबर 19 है गाथा नंबर 20 इस प्रिकार अप्पम्पी चे सहितंग भासमानो धमस होती अनुधमचारी रागंच दोसंच पहाय मुहंग इसमें जो पहली लाइन है अप्पम्पी चे सहितंग भासमानो अप्प माने होता है थोड़ा और अप्पी माने होता है भी चे माने यदि सहितंग भासमानो सहितंग माने सहिता भासमानो माने अगर पढ़ता है भाशन देता है यानि एगर कोई थोड़ा भी अगर सहिता को पढ़ लेता है और बोलता है भासमानो है धमस्य होती अनुधमचारी और जो धम का होता है अनुधमचारी यानि कि जो धम के अनुसार धम समप जानो सू विमुत चित्तो जो विमुत यानि सू माने बहुत अच्छा वी माने विमुत होना और चित्तो गो जो चित्तो से बहुत अच्छी तरह से विकारों से मुक्त हो जाता है संप जानो, संप जानो माने जो सम्मेक प्रकार से जानगाई रखता है विमुको होने की विमुक्तो होने की अपने चित्तों के मेलों से अनुपाद यानो इद्वा हुरंग वा अनुपाद यानो का मतलब है कि उत्पाद नहीं करता है अनुपाद यानों का मतलब है पैदा नहीं करता है क्या इध वा उरंग वा यानि इधर भी या उधर भी मन के अंदर भी ये सरीर के अंदर भी कैवार इसको बोला जाता है कि इस जनम में भी और उस जनम में भी यानि कि वो पैदा नहीं करता इस जनम में या उस जनम में या इसको कह सकते हैं अगर कोई दूसरे जनम की बात नहीं मानता है कि मन के अंदर और शरीर के अंदर वो कोई भी बुरी चीज पैदा नहीं होने देता है से भागवा सामयस होती वहे भाग प्राप्त करता है से भागवा का मतलब है वहे भाग प्राप्ट करता है किसका समन फल का यानि कि वो सोतापन भी हो सकता है अरत भी हो सकता है अनागामी हो सकता है सदागामी हो सकता है और बुद्ध भी हो सकता है उसको प्राप्ट होता है इसका सीधा सीधा सा मतलब है कि अगर थोड़ा भी को जानता है और उसकी अगर प्रेक्टिस करता है धम के नुसार करता है राग दोस और मों से मुक्त रहता है तो वो इसमें या उसमें या उसमें या कह सकते हैं इस जनम में या अगले जनम में समन्ने फलका अधिकारी होगा ऐसा उन्होंने बताया धन्य झालाओ